Hello everyone, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ abuse words, जो actually public में अच्छे नहीं माने जाते हैं, और गंदे लगते हैं, जिन्हें हम हिंदी में गाली देना कहते हैं, तो आए जानते हैं, कुछ इसी तरह के गंदे शब्द, जिनका इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए, आप इसे बहतर समझ पाए, इसलिए हमने हिंदी और इंग्लिश में दोनों में लिखकर और बोलकर बताया है, तो लिए शुरू करते हैं, बाद वर्ड यानि की ब्यूवर्शब, साला, इंग्लिश में कहते हैं, वाइफ्स ब्रॉदर, कुट्टा, इंग्लिश में कहते हैं, डॉग, कमीना, इंग्लिश में कहते हैं, शेमलिस, बेवकुफ, इंग्लिश में कहते हैं, स्टूपग, चोर, इंग्लिश में कहते हैं, Thief, बेशर्म, इंगलिश में कहते हैं, Shameless, शराबी, इंगलिश में कहते हैं, Drunkard, भिखारी, इंगलिश में कहते हैं, Beggar, वेश्या, इंगलिश में कहते हैं, Prostitute, मूर्ख, इंगलिश में कहते हैं, Fool, उल्लू, इंगलिश में कहते हैं, Fool, मोटा, इंगलिश में कहते हैं, Fat, छ छोटा मोटा आदमी, इंग्लिश में कहते हैं, Insignificant Person, पागल, इंग्लिश में कहते हैं, Madman, छी, इंग्लिश में कहते हैं, यक, गंदा आदमी, इंग्लिश में कहते हैं, Nasty Man, इंग्लिश में कहते हैं, गंदे लोग, इंग्लिश में कहते हैं, Nasty People, जूठा, इंग्लिश में कह पूर पीपल, खराब, इंग्लिश में कहते हैं, बाड, गंदे गलियां, इंग्लिश में कहते हैं, डर्टी स्ट्रीट्स, गंदी गली में, इंग्लिश में कहते हैं, इनर डर्टी स्ट्रीट, गंदा नाला, इंग्लिश में कहते हैं, गटर, मारूंगा, इंग्लिश में कहते ह इंग्लिश में कहते हैं इस चैनल में और भी और भी helpful वीडियो उपलब्ध है इन्हें अवश्य देखें इस चैनल को लाइव सब्सक्राइब और शेर करना बिलकुल ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग